हेलो गाईज स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल फेंटसी बस पे हम यहां बात करने वाले हैं इंडिया वर्सस बंगला देश के बीच में जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का थर्टी फिफ्ट मैच खेला जाएगा उसके बारे में फुल और गाईडेंस शेयर की जाएगी जिससे आप एक फेंटसी विनिंग टीम बनाना सीख सकते हैं और यह मैच भी खेला जाएगा एडिलेट ओवल एडिलेट के ग्राउंड पर दोस्तों एक चीज की जो इंपॉर्टेंस हो मैं आपको बता दू टेलिग्राम से जुणना बिल्कुल फ्री में क्योंकि बार बर वीडियो बनागे डालना पॉसिबल नहीं होता है तो टेलिग्राम से जुड़ जाएगा कैसे जुड़ना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन के सबसे पहले कमेंट में हमारे टेलिग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा जाए और जुड़ स्कोर ही है अगर हम बात करें बेजन के लिए डिसन्ड मेच खेल गया वहां पर 202 में तो वहां पर साथ मैच में से साथ मैच में 155 का एवरेज स्कोर है और सेकंड इनिंग में 152 का एवरेज स्कोर है यानि कि जो ओवराल हमने डिमस्टिक और इंटरनेशनल देखा उससे थोड़ा कम है बट फिर भी आप बोल सकते हैं कि यह बल्लेबाजों के लिए अच्छा विकेट है अगर बल्लेबाज ख टीम इंडिया अगर वह पहले बैटिंग करती है 170 180 190 200 भी कर सकते हैं ठीक है और अगर बंगलाद इसकी पहले टीम बैटिंग करेगी तो बैटिंग विकेट होते हुए भी आपको पता है कि वह सायद उतना बड़ा स्कोर ना बना पाए क्योंकि थोड़ी वीक टीम है तो यह एक रिजन ध्यान में रखना अपने मन में थोड़ी स्टेटेजी इसके उपर बेस रहेगी आगे हमको पता चलेगा अब दोस्तों मैं आपसे बात करने वाला हुए कैसी फैंटसी एप के बारे में जो कि ग्रोइंग फैंटसी एप है यहां पे आप लोग के बहुत बैनिफ में बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं ठीक है बस आपको स्किल्स अपना लगाना है यहां पर देखो सबसे इंपोर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको डेली फ्री मिलेगा यहां पर जो भी वर्ल्ड कप के में मैचे होते हैं उसमें आपको फ्री गिववे 10,000 का मिलेगा ठीक है यहां पर 20% तक bonus यूज कर सकते हो ठीक है lowest entry fee से इंस्टेट विड्रॉल है तो आप साइन अप कर सकते हो डिस्किप्शन में लिंक है आप जो deposit amount की बात कर रहे थे देखो यहां पर एक सो यह आप यह amount deposit करोगे तो यह bonus मिलेगा इस तरीके से आप यहां पर देख सकते हो और वेट किस बात कर रहे है फ्री में मौका मिल रहा है पैसे का मानेगा तो ग्रैब करो इसको ठीक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है साइन अप जरूर कीजिएगा अब देखो दोस्तों टीम head to head की बात करें बारिश होगी कि नहीं वह सब चीज की बात करें तो team head to left handers है और बंगलाद इसकी team में maximum left handers है तो हो सकता है अस्वीन आपको खेलते वे दिखेंगे यह चीज ध्यान रखना उसके अलावा इंडियन टीम की बात करें प्लेइंग 11 विद रिसेंट स्कोर तो इनका आप रिसेंट स्कोर देख सकते हो इनके जो टॉप की चार बल्ले जो ओपिन करेंगे बॉलिंग से अर्शदिप भूवी और देथ में मोहमस समी अर्शदिप और भूवी ही आएंगे most probably यही तीन पांच गिंदबाज यूज करते हैं जो पांच में गिंदबाज है अगर यहां से अक्सर पटिल खेलेंगे तो हार्दिक पांडे के ऊवर कट पूरे चारवर डालते हुए दिख सकते हैं ठीक है तो यह चीज़ ध्यान रखना आप इंटन टीम के प्रोबबल प्लेइंग लेवन प्लेयर वाइज स्टैट्स आप देख सकते हो जिसका सच्छा है उसको येलो कलर से मेंशन कर दीगे यह हम सुरू से डिसकस करते आ रहे ह इसलिए आप बार-बार डिसकस नहीं करेंगे लेकिन हाँ जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पर डिसकसन करेंगे अगर आपको कोई न्यू प्लेयर का स्टैट्स देखना है तो आप ओवर रॉल स्टैट्स प्लस इनका रिसेंट फॉर्म इस तरीके से आप देख सकते हो ठ दोस्तों बंगलादेस ब्लेइंग लेवन विद रिसेंट स्कोर के अगर हम बात करें तो इनके जो इंपोर्टेंट प्लेयर साकीब अलहसन आफिफ उशन मैंमूत मुस्ताफिजुर्रहमान लास्ट में मुस्ताफिजुर्व में चल रहे हैं उसके बाद मुसद्दक हो सकता है आपको यहां से बॉलिंग करते हैं सामने राइट हेंडर से तो मुझे लगता नहीं सो में सरकार बॉलिंग कर सकते हैं लेटन दास थोड़े डिसेंट फॉर्म में दिखें नजमा लुसें सैंतों ने लास्ट में 71 का स्कोरिंग किया है इनके स्कोरिंग क्या है कौन इंप तो अधर्वाइज तास्की नेमद में डालते हैं जो इनकी टीम से अच्छे खासे बॉलिंग डालते हैं वह तास्की नेमद मुस्द्धक हुषन ने डाला था पर इस मैंच में हो सकता आपको सौमें सरकार कुछ ऑवर डालते हैं अगर यह लोग महदी हैसन मिराज को नहीं किया हुआ है तो यह चीजी आप देखते भी चल सकते हैं अधरवाई जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे तो हम हर एक प्लेयर के स्टैट्स के बारे में भी डिसकेशन करेंगे और कौन सा प्लेयर कहां पर अच्छा हो सकता है यह भी डिसकेशन करेंगे दोस्तों सब्सक्राइब और विराट कोली का यहां पे अगर आप देखेंगे तो पैसाट का अवरेज का अच्छा रिकॉर्ड है अगेंस्ट बंगलादेश की तरव से सबीर रहमान का रिकॉर्ड अच्छा है बाकि सबका अच्छा नहीं है आप देख सकते हो इजली और अगर हम बा रिकॉर्ड में कुछ खास है नहीं ज्यादा मैचस खेलें यह दो नीटी में आप बिराट कुली ने एक मैच खेला है नबबे रन बनाया रोहिसर्मा ने थर्टी वन रन सकीबल असन ने इस ग्राउंड पर मैचस खेलें उसके अलावा अगर हम बात करें इंडिया की तरब स जरूर आउट हुएं दो बार मुस्ताफ फिजूर्चा सकीबल असन चे पर रन भी उज्यादा की है इवन यहाँ पर आप अगर आप देखेंगे तो केल राउल तास्की ने मसे टेस्ट में बारे गिंदों में नौ रन बनाकर दो बार आउट हुएं तो यह थोड़ा सा एक पंडेन एक बार आउट है और सव में सरकार को यूजी चैनल बारा गिंदों में दो बार आउट है लिटन दास चैनल से एक बार आउट हुएं तो यह चीज है प्लेयर बैटल में अब हम चलते दोस्तों टीम सेलेक्शन की दरफ दोस्तों यहाँ पर ध्यान देना हम बात कर करेंगे तो मैं आपको बता दूगा वैसे मुझे नहीं लगता कि इस एहम मैच में जो इंडिन टीम कोई एक्सपेरिमेंट करेगी तो साइट से नीचे ही खेलेंगे अगर दिनिसकार्थिक नहीं खेलते हैं तो ठीक हार्दिक पांडे से भी साइद नीचे ही आएंगे अग बल्लेबाजी आएगी तो most of the time यह perform करेंगे आप सभी को पता है इनके बारे में सूरी कुमार यादों को फिलाल के लिए नहीं लिया है क्योंकि सामने थोड़ी कम जोड़ टीम है तो हो सकता है इनको उतना मौकर ना मिले खेलने का इंडिन टीम के टॉप बल्लेबाज अच ज्यादा रनना बचे तो वह एक रिस्क रहेगा इसलिए अभी कले मैं नहीं लिया लेकिन फर्स्ट बल्लेबाजी में आप लोग इनको लेके जा सकते हो इसलिए कभी भी जल्दी आउट हो सकते तो एक रिस्क तो बना रहेगा बट सामने कम जोड़ टीम है तो मैं एक्सप उसके बाद नजमा लोशन सेंटो लास्ट में जरूर अच्छा स्कोर किया बट इनका जो नेचर है खेलने का अपनी पारी को बड़ी पारी में तबदील नहीं कर पाते हैं ठीक है लास्ट में बहले इन्होंने बड़ा स्कोर कर दिया तो देखो क्रिकेटर है दस में से एक को बैक कर रहा हूं क्योंकि सामने थोड़ी सी वीक तीम है इन कंपेर टो इंजन टीम मैं बार बार वीक बोल रहा है इसका मतलब यह नहीं कि बहुत ज्यादा हुए के बट फिर भी लोकेस्ट एक टेकनिकल बल्ले बाज है क्वालिटी बल्ले बाज है और कंसिस्टेंट स्क बाद में जब एक बार टिक गहें तो बाद में पर जादा रहा ना भी जानते हैं और इनको लिया हुआ है चेजिंग में आप इनको ले सकते हैं थोड़े बैटर सेफ उसके लावा सो में सरकार बॉलिंग करते हो दिख सकते हैं अगर महधियासन मिराज नहीं खिले तो और लास्ट प्लेंग 11 जो रहा था इनका उसके उसी के साथ जाएंगे तो हो सकता सौ मेसर कर आपको कुछ बर बॉलिंग करते हो दिखेंगे प्लस बैटिंग भी तो आप उस सिच्वेशन में आफिफ हुसेन के जगे इनको लेके जा सकते हो उसके लबाद नीचे कोई अच्छा सब्सक्राइब करेंगे और सामने राइट लिके जा सकते हैं उसके बाद हार्दिक पाइंट को लिया क्योंकि अगर इंडियन टीम लास्ट प्लेंग 11 के साथ ही खेले बस दिर्याशकार्ति के जिए रिशा पंद को भी खिला है तो भी कोई दिक्कत नहीं है तब यह आपको पूरे चारगवड डालते वहीं दिख सकते हैं दो तीनवड डालते वहीं दिख सकते हैं क्योंकि उस समय अक्सर पटेल नहीं खेल रहे रहा और दीपा टा का यूज्ड यूजड होगा तो शाहिद एकाध वर्द डालेंगे क्योंकि सामने लेफ्ट हेंडर से तो भी बॉल हिटिंग कभी कभार करने के चक्कर नहीं करते कभी कभार हिटिंग करने की चक्कर में टो आप सकते हो चाहिसके नहीं यहां पे हुए आर्शदीप सींग मस्ठपीक रहेंगे तो लॉडिकली अई उसकिश्या सेय法 तो यह आपके लिए इन फॉर्म बॉलर है और हो सकता आपके लिए एक अच्छे पिक हो जाए खास करके सेकेंड इनिंग में क्योंकि इनको यह कंडिशन सूट कर रहा है और इनके पास अच्छी खासी पेस है और इनको बाउंस भी मिलता है अगर लाइन लेंथ अच्छी रही अगर आप ले रहे हैं तो आप ले सकते हो बट जब भी टू टू पेस्ट विकेट आता है या फिर सोड़ा फिर स्लोई इस नेजर का विकेट होता है यह सामने थोड़ी मजबूर्ट टीम होती है तो इनका थोड़ा बत्तिगुल हो जाता है मैंने नहीं लिया हुए उसके मिस्ता फिजकर को लिए मिश्ता पूरी सेकती हो सकता है त सीच्वेशन में और किसी अदर एसकती हो मैंने इनको लिया हसन ममोו थोड़ा फॉर्म गढ़ा है तो विकेट टेकिंग बॉललर बट रंस लिग कियक रिसेंब मैं मैचेसे में और हो सकता है जैसे अस्टेलिए कि January में करती ने आयलेंड वाले मैच में ले लिए था विकेट तो इनको भी मिल जाया पट मेगा जील और मिनी जील में ट्राइब करना स्मॉल लिंग में थोड़ा रिस्की रहेगा क्योंकि फॉर्म नहीं है नीचे अस्विन सेकेंड टेम की बॉलिंग आए तो आप भूवी के ज टेम बन रहे कुछ इस प्रकार से जहां पर कप्तानी मिने आर्जदीब को वाइस कप्तानी विराठ कोली को बनाए एक चीजिज और ध्यान देना कि आप लोग जो है साकीब को भी कप्तानी वाइस कप्तानी केल रावल और रोहिष सर्मा को भी कर सकते हैं ग्रैंड लिग मे इसको बहुत कब लोग लेंगे अर अस्विन दीपक हुड़ा अगर खेलेंगे तो अधर्वाइस इनके जगे पर जो भी खेले अक्षर पेटल वगएरा वह सौमे सरकार हासन मेहमुद और मुसद्दक खुसेन इन सब का रीजन मैंने आपको वीडियो में दिया कब क्यों कै से बहतर हो सकते हैं लोग तो जो थोड़ा रिस्क के टेकर हैं इनको स्मॉल लिग में भी ट्राइ कर सकते हैं अधर्वाइस आप इनको ग्रेंड लिग में रोटेशन के रूप में तो ट्राइ करे लिजएगा अब दोस्तों ये टीम मैंने फुल मैच को देखते हो बनाए कि फुल मैच होगा अगर ओवर कटेंगे तो उसके अकौटिंग मैच में ओवर्स कम होंगे तो हम उस प्लेयर को लेंगे जो हीटिंग में प्रमोट हो सकते हैं तो वह सारी चीज़े फाइनल अपडेट के साथ आपको टेलिग्राम कर दिया जाएगा तो टेलिग्राम का लिंक तब तक के लिए जाहिन